भारतीय रेलवे के उपक्रम Indian Railway Catering and Tourism Corporation IRCTC ने श्रद्धालुओं की अपार मांग को ध्यान में रखते हुए पुरी, गंगासागर, अयोध्या धाम यात्रा ट्रेन चलाने का फैसला किया है। ये यात्रा दिनांक आगामी 17 मई को उदयपुर से रवाना होकर वाया चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, अजमेर, जयपुर से सवारियां लेते हुए जाएगी। इस यात्रा की अवधि 12 दिन की है। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel tech Rajkumar Das mobile and rail info channel. आप लोगों में काफ़ी लोग वीडियो नहीं देख रहे हैं, पूरे वीडियो देखो और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो। इस यात्रा में पुरी में जगन्नाथ धाम, कोणार्क के सूर्य मंदिर, गंगासागर तीर्थ, कोलकाता के काली घाट मंदिर, जसडीह में बैद्यनाथ धाम, गया में महाबोधि मंदिर और विष्णुपद मंदिर, वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर, गंगा आरती और अन्य स्थानीय मंदिर तथा अयोध्या में नवनिर्मित रामलला मंदिर और हनुमानगढ़ी तीर्थ जैसे विभिन्न धार्मिक स्थलों के दर्शन का मौका मिलेगा। ये train Bharat Gaurav tourist train three tier वातानुकूलित बोगी से सुसज्जित है, जिसमें दो तरह के कैटेगरी, स्टैंडर्ड कैटेगरी व कंफर्ट कैटेगरी हैं। स्टैंडर्ड कैटेगरी का मूल्य छब्बीस हज़ार छः सौ साठ रखा गया है, जिसमें एसी ट्रेन, नॉन एसी आवास तथा नॉन एसी बसों की व्यवस्था रहेगी। कंफर्ट कैटेगरी का मूल्य इकतीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर रखा गया है, जिसके अंतर्गत एसी ट्रेन के साथ एसी आवास और एसी बसों की सुविधा मिलेगी। कंफर्म बर्थ के साथ साथ होटल आवास, खानपान सेवा, ट्रांसपोर्टेशन व मंदिर दर्शन की सुविधा भी प्रदान करवाई जाएगी। इंश्योरेंस के साथ सरकार पीएसयू के कर्मचारी इस यात्रा पर वित्त मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों के आधार पर पात्रता के अनुसार एलटीसी सुविधा का लाभ भी उठा सकते हैं। इन पैकेज की बुकिंग सुविधा आईआरसीटीसी की आधिकारिक वेबसाइट www.irctctourism.com पर भी उपलब्ध है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करो ताकि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।